मित्रों आज आमादमी पार्टी के एक विधायक की गिरिफ्तारी के बाद धर्ना प्रदर्शन और रोट जाम में जिस प्रकार की कृत्य और असंवेदन शीलता का परिचे आमादमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने दिया है वह सर्वता निंदनी है आप सब ने एलेक्ट्रोनिक चैनलों पर भी देखा होगा कि भीड में फसे कुछ लोग जो की अस्पताल जाने के लिए परिशान थे वो आमादमी पार्टी के कारेकर्टाओं से याचना करते रहे अनुने विन्य करते रहे परंत उन्हें जाने का मार्ग नहीं दिया गया सामानने के सरोकारों के स्वयंभू मसीहा होने का दावा करने वाली पार्टी वास्तविक अर्थों में एक आम गरीब मुसीबत में फसे हुए आदमी के संबेदनाओं के पृति कितनी सजग और कितनी संबेदनशील है आम आदमी पार्टी एक के बाद एक उनके समाम विधायक और नेताओं पर जिस प्रकार से आपराधिक मामले दर्ज हुए हैं उसने श्रंखला बद रूप से उनकी शुचिता की पोल खोल दिये और इन सभी मामलों में सारे के सारे आरोप आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने ही लगाएं इस विशे में भी जिसमें वर्तमान विधायक की गिरिफतारी हुई है इसमें भी आरोप आम आदमी पार्टी की ही एक कारिकरताने लगाएं यहां तक कि उनके सही ओजक्ष्री अद्विंद के जरीवाल जी के विरुद्व सारे के सारे आरोप उनके नेताओं उनके संस्थापक सदस्यों और पार्टी बनने से पहले ही उनके साथियों ने बहुत सारे लोगों ने लगाए अब यह स्पष्ट होता है कि आप अपने कारिकरताओं को के साथ सही विवार नहीं करते नेतुर्त्य में जो परिपक्वता होनी चाहिए वो नहीं है और यदि आप पे उपर कोई भी आरोप लगा है तो इस देश की व्यवस्था और समवैदानिक प्रक्रिया और कानूनी प्रक्रिया है उसके अनुसार आप जाने में क्योई छुक नहीं है तो यह अभी इस पश्ट है कि आप कानून का सम्मान में नहीं करते और अब आज जिस प्रकार से आपने जनता के सामानने गरीब लोगों को जो की परेशानी में फसे हुए थे उनकी परेशानी के ऊपर अपनी राजनेतिक महत्वा कांशा और विद्देश को रखा है उससे यह भी साफ हो गया है कि आप आम जनता से भी कोई सरोकार नहीं रखते अताहा आज के इस प्रक्रण के बाद इस पश्ट है कि आम आदमी पार्टी की शुचिता की राजनीति की पोल खुल चुकी है उनके कार्यकरताओं के अंदर ही अपने नेताओं के प्रती असंतोश है उनका नेत्रत्व ना दिल्ली प्रदेश का शासन चलाने में सक्षम है ना अपनी पार्टी को चलाने में सक्षम प्रतीत हो रहा है ना उन्हें देश की कानून और नियाईक प्रक्रिया पर भरोसा प्रतीत हो रहा है और ना ही आम जन्ता के सरोकारों से कोई मतलब है अतहा हम आदनी पार्टी को आज एक सेल्फ इंट्रस्पेक्शन करने की जरूरत है कि वो कहां से चले थे और कहां पहुँच रहे हैं और वो आम जन्ता के लिए किस-किस प्रकार की समस्याएं और मुसीबतें अपने निहित राजनेतिक स्वार्थ में खड़ी करते चले जा रहे हैं देखे बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्षा तो श्री मायवती जी ने जो कुछ भी बयान दिया उसके संदर में मैं कहना चाऊँगा कि हमारी पार्टी के भूत पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दया शंकर सिंग ने जो बयान दिया था वह तो एक निजी इस्तर पे दिया बयान था जिससे पार्टी ने पूरी तरीके से असहिमत हिवेक्ष की उसे गलत माना उन्होंने उसके लिए छमायाचना भी कर दी फिर भी पार्टी ने उसे अक्षम में माना हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने उसके लिए छमायाचना की और केंद्र में राज्यसभा में नेता सदन एवं वित्र मंत्री शी अरुण जेटली जी ने भी उसके लिए खेद वेक्ट किया छमायाचना की परन्तु बहुजन समाज पार्टी के तरफ से जो कुछ हुआ वो तो एक विवस्थित योजना के तहट हुआ आपके संगठन ने प्लान करके किया और आपकी नेत्री मायावती जी के दिशा निर्देश में किया तो हम तो साफ ये कहना चाहेंगे कि यदि आप कारवाई की मांग दयाशंकर सिंग पर कर रहे हैं तो तकनीकी दृष्टी से वही कारवाई की मांग आपके नेताओं पर क्यों नहीं होनी चाहेंगे और नेतिक दृष्टी से देखें तो आपका दोश कहीं जादा बड़ा और गंभीर नजर आता है क्योंकि आपका सब कुछ राजनेतिक रूष से सुविचारित योजनाबद संगठन के द्वारा एक कारेक्रम को आयुजित करके आपके राष्टी नितृत के दिशानिर देश में हुआ अता वो एक structured party view है और हमारे case में डया शंकर सिंग की एक गलती है जिससे party ने पूरी तरीके से dissociate किया है अता इस मामले पे भारती जनता party और बहुजन समाच party का पक्ष में जमीन आसमान कंतर और बहुजन समाच्ट։ और अता बहुजन है राता पूरी जुजन समय व में विलत कि सथा अपरद्यू यहजन समय ने खिति आ तर अवजर को सब्टाइब officers in के पूरे आप शैन्यृत यह वारतायू right now, now they are saying no, no, this is the part of political conspiracy and other thing which was the same thing which was said by other political parties and this Ahmadini party uses to reducal it you remember they were having a slogan on their cap and forget about the level of the government what they have done to their own logpal in the party they have thrown him out so there is a dichotomy of the character when they were not in power they were saying something else on the issue of probity in public life now when they are in power they are trying to take the same L.A.B. as those M.L.A.s in Uttar Pradesh and Bihar of the Samajwadi party or R.J.D. those who are having allegation on various criminal charges uses to have oh this is the politically motivated we should not be treated like this what is the difference between these two the what is the difference? ? ? झाल झाल